नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के लिए होली आ रहा है तो कुछ खास टिप्स बताऊंगी जिससे आपका होली का मजा किरकिरा नहीं होगा। कितने बार हम सोचते हैं ना कि होली खेलेंगे फिर उसके बाद हमको कलर निकालना पड़ेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा। आप होली भी खेलेंगे और आपके जो कलर है वो भी निकल जाएंगे बिल्कुल भी एकदम आसान तरीके से। तो इसी तरह से मैं आप लोगों के लिए कुछ टिप्स लाई हूँ जिसे आप अपना कर आराम से होली खेलेंगे भी और उसे निकाल भी सकते हैं। तो चलते हैं फटाफट वीडियो देखते हैं। तो इसे देखने के लिए बने रहिए मेरी वीडियो में शुरू से लास्ट तक। तो चलते हैं टिप्स नंबर वन पहले देखते हैं।
सबसे पहला नंबर आता है बालों का केयर कैसे करें होली के दिन। तो बालों को सबसे पहले तो आप उसे तेल लगाइएगा, सरसों तेल या नारियल तेल आप लगा सकते हैं, कुछ भी जो भी तेल आप लगाते हैं बालों के ऊपर अच्छे से लगा के और बढ़िया से तेल को मिला लीजिएगा सभी तरफ। इस तरह से देखिए, मेरे बाल तो इतने लंबे नहीं हैं, मेरी ननंद है, उनका मैं वीडियो शूट कर रही हूँ पीछे से और वो लगा रही हैं तेल। और फिर इस तरह से चोटी बना लीजिएगा, जिसे बेनी भी बोलते हैं। इस तरह से चोटी बनाइएगा। अगर आपके बाल छोटे हैं, जैसे मेरे बाल छोटे हैं, तो फिर आप इसे जैसे जूड़ा बनाते हैं उसे जूड़ा बना लीजिएगा इस तरह से करके बालों को। और आप जैसे भी जूड़ा बनाते हो उस टाइप के जूड़ा बना लीजिए फिर फिर आपके बाल ख़राब नहीं होंगे, बहुत ही बढ़िया रहेंगे। और अब अब है टिप्स नंबर दूसरा। जैसे हमारे नाखून, कितने लोगों के नाखून है ना लंबे रहते हैं, बहुत ही सुंदर दिखते हैं, और जब होली का कलर लगता है ना तो पूरा गंदा हो जाता है और फिर उसे काटना ही पड़ता है। तो हम इसमें ना सबसे पहले हम नेल पॉलिश लगा लेंगे। जब हमारे नाखून बड़े रहेंगे तब फिर आप नेल पॉलिश लगाइएगा। तो हम नेल पॉलिश को भी इस तरह से लगाएंगे कि हमारे नाखून पूरी तरह से अच्छी तरह से ढक जाए। तो देखिए मैं इस तरह से आप लोग को लगा के बता रही हूँ किस तरह से। देखिए इस तरह से हम पहले अपने नाखून को, नाखून में नेल पॉलिश लगा लेंगे। और फिर जो इस तरफ से देखिए पीछे तरफ जो अंदर तरफ रहता है ना नाखून का, उसमें भी हम नेल पॉलिश लगाएंगे, जिससे हमारे नाखून पूरी तरह से अच्छे से ढक जाएंगे। फिर हम कितना भी कलर खेलेंगे तो हमारे नाखून गंदे नहीं होंगे और आपके नाखून अच्छा साफ रहेंगे। तो जिनके बड़े नाखून हैं उनके लिए ये चीज़ ज़रूरी है। और फिर जिनके नाखून छोटे हैं उनके लिए, जैसे हम जैसे हाथों में, पैरों में, जैसे जो जहाँ भी मतलब खुला जगह रहता है, तो हम पहले होली खेलने से पहले नारियल का तेल लेंगे। आप इसके जगह पे सरसों का तेल भी ले सकते हैं। और ये है वैसलीन, इन दोनों को हम मिला लेंगे।
देखिए इस तरह से हम मिला लेंगे पहले और फिर इसे हम हाथों पे, नाखूनों पे अच्छे से लगा लेंगे। तो ये सब काम तो आप पहले होली खेलने के पहले ही कर लीजिएगा। तो बच्चे क्या हैं, सवेरे उठते साथ ही होली खेलने लगते हैं। तो आप बच्चों को रात में ही लगा दीजिएगा, क्योंकि बच्चे तो समझते हैं नहीं कि हाँ पहले हमको ये सब लगाना है ताकि हमारे कलर आसानी से निकल जाएँगे। उनको तो बस खेलना है मतलब खेलना है। बड़े तो समझते हैं कि हाँ कलर जल्दी निकलेगा नहीं तो हम ये सब लगा लें, लेकिन बच्चों को आप रात को ही लगा दीजिएगा और इसे हाथ पैरों में भी अच्छे से जो तेल और वैसलीन को मिला के लगा लीजिएगा और नाखून पे भी, जिनके छोटे नाखून हैं वो भी अंदर तरफ़ से बाहर तरफ़ से अच्छे से लगा लेंगे। और फिर तीसरा नंबर ये है, वो तो नाखून होली खेलने के पहले का है, अब ये होली खेलने के बाद का, ये है सरसों। तो हम सरसों का उपटन बनाएँगे और इसे नहाने से पहले लगा लेंगे। तो एक रहा सरसों। तो अगर आपको इसका उपटन बनाना सीखना होगा तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं इसका भी वीडियो आपको बना दूँगी। और फिर ये रहा आटा, ये भी इससे भी कलर निकलता है, तो आप नहाने से पहले इसका भी यूज़ कीजिएगा, इससे भी आसानी से कलर निकल जाता है। और फिर तीसरा नंबर रहा बेसन, इसका भी उपटन आप लगा सकते हैं। तो ये जो तीनों चीज़ मैं आपको बता रही हूँ ये आजमाया हुआ tips है, क्योंकि हम घर में खुद ये सब tips अपनाते हैं tips को, तभी मैं आपको बता रही हूँ। और इससे कलर बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और सरसों का उपटन बनाना बहुत ही आसान है, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि अगर आपको सरसों का उपटन बनाना सीखना है तो मैं आपको बताऊंगी। हमारे यहाँ तो उपटन जैसे लड़कियों के लड़कों के शादी होता है उसके पंद्रह दिन पहले से उपटन लगाना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि उपटन लगाने से जो चेहरा चाहे कुछ भी बहुत ही ग्लो करता है। तो इसलिए हम लोग उपटन का बहुत यूज़ करते हैं और होली में तो खासकर यूज़ करते ही हैं। फिर और मैं बताती हूँ आपको, जैसे आपको होली के दिन कॉटन के कपड़े तो पहनने हैं नहीं, टेरीकॉट के या फिर आपको सिंथेटिक्स कपड़े पहनने हैं। और फिर कपड़ा ऐसा पहनना है जिससे आपका गला और हाथ पूरा ढका हो, फुल स्लीव वाला कपड़ा पहनिए। मैं तो साड़ी पहनती हूँ तो मैं आपको साड़ी का दिखा रही हूँ। अगर आप सूट पहनते हैं तो सूट पहनिएगा और गला ढका हुआ और फिर हाथ लंबे स्लीव वाला पहनिएगा। होली रंगों का त्यौहार है, होली ही का रंग ही तो है जो हमारे जीवन में हज़ार रंग भर देते हैं। तो होली खेलिए, रंगों की चिंता मत कीजिए। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ।